रही दोस्तों कैसे आप लोगों मिले आप से बहुत अच्यस होंगे स्वागत है आपका बहुत important वीडियोस में और इस वीडियो में हम समझेंगे दोस्तों क्रियात्मक अरुसंधान के बारे में एकसर रिसर्च के बारे में साथ ही साथ जानेंगे इसके types और एक most important सवाल जो आपसे पूछता है कि अपने विद्याले से चुड़े किसी एक समस्या का चुनाओ करके क्रियात्मक अनुसंधान report तयार करिये तो एक complete बहतरीन और एक अच्छे सी class होने वाली है आपके exam point of view से बहुत ज्यादा important है या तो आए हम बिना किसी देनी के सुरू करते हैं और सबसे पहरे समझने की कोशिस करते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान होता क्या है देखिए विद्याले कि कोई भी अगर समस्या हो समस्या कुछ भी हो सकती है बच्चा स्कूल नहीं आ रहा है बच्च विज्ञानिक विदी से मन विज्ञानिक विदी से इसको सॉल्व करना क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है क्रियात्मक अनुसंधान सिक्षक की समस्याओं के लिए आत्यंत महत्पूर उप्रण है इसके अध्यकत सिक्षक की समस्याओं का विज्ञानिक विदी से समाधान ख तो क्रियात्मक अनुसंथान विद्याले के कार्य पद्धिती में विकास करने के लिए एक सबल साधन हैं, जिसके माथ्म से सिख्षक अपनी कच्छा तथा विद्याले के समस्चाएं सुझाने का पर्यत्म करता है, आज इस सिख्ष़ के छेतर में ने-ने अनुसंधान होते ज रहे हैं जिनका उदेश सिक्षा को उस्तम बनाना और सिक्षा संबंदित समस्याओं को सुल्जाना है तो क्रियात्मा गरुसंधान अनुसंधान की प्रक्रिया को गती परडान करता है, क्रियात्मक अनुसंधान समस्याओं के अध्यान की वेग्यानिक पद्धती है, जो ग्यान की खोज के लिए किया जाता है, मतलग विद्याले के किसी वी समस्या का वेग्यानिक पूरवक अध्यान करना, उसकी समस्या का कार पड़ जानना फिर उसको अपने परिकलपना से विग्यानिक विदि जमन विग्यानिक विदि से हल निकालना वास्तों में यही किर्यात्मक अल्शंधान कहलाता है। जिसका उदेश से वेक्ति के सामूही क्रिया में रहतनात्मक सुधार दादा विकास लाना है। स्टिफन M. कोरे ने कहा था कि सिक्षा में क्रियात्मक अनुसंधान कालेकरताओं द्वारा की जाना वाला अनुसंधान है। ताकि अपने कालेकों में सुधार किया जा सके। गुंद्रों ने कहा था कि अनुसंधान समस्या को सुझाने की वह भी जिसमें सुझाओं की पुष्टी तथ्यों द्वारा की जाती है। मतलब सुझाओं की पुष्टी तथ्यों द्वारा की जाती है। किसी फैक्ट के द्वारा किसी सिध्धान के द्वारा आप कोई समस्या है उसका हल निकाले यह बात हो भी परिवासा की अब आई एक दोस्तों most important points यहां पर यह आता है क्रियात्मकरण संदन के सोपान यानि किस चरण कितने step होते हैं क्रियात्मकरण करने के लिख लिजेगा सवाल पूछा है को समस्या का परियां करना सब्सक्रण का उपकलपना के निर्माड करना तथ्य्यवा का संकलन तत्यों की शांकि की विशले सब्सक्रण सत्यापन सबसे समस्या करेंगे तो सबसे पहले आप समस्या का चुनाओं करेंगे, हमने समस्या का चुनाओं कर लिया कि बच्चा इस्कूल नहीं आता है, फिर तक संग्रहन की विदिया, उपकलपना का निर्माड, फिर आप उपकलपना करेंगे, एक सोचेंगे कि बच्चा इस्कूल क्यों नहीं आ रहा है, हो सकता हो उसकी teacher से कोई बात बुरी लग गई हो किसी बच्चे से जबरा हो गया हो school आने से डर रहा हो school में वो interest नहीं ले रहा हो इस तरीके से आपने कारण जाना हो फिर आप इस कारण को कैसे दूर कर सकते हैं तो सकता है बच्चे का क्रिकेट पसंद है तो स्कूल करिकुलम में हम क्रिकेट को बढ़ावा दे या फिर एक प्रिकेट को रख दे उससे जो पढ़ा रहे हैं क्रिकेट समनीद सवाल पूछे तो बच्छे को इंटरेस्ट लगे गब इस तरीके से आएगा अगर किसी बच्च जाएगे तो इस तरीके से आप पहले परिकल्पना करेंगे फिर उसके बाद अपलाई करेंगे और इस तरीके से करगार का समधान कर लिए आपने उपकल्पना का निर्मार कर लिया तत्य संक्रहन की विद्री आपने जो तत्य खोजा उप कहां कहां से खोजा इसकी विद्री तत्यों का संकलन संख्य की विसलेशन मतलब उसको लागू करना उसको विसलेशन करना समझना तत्यों पर आधारित आप एक निश्कर्स निकालेंगे फिर उसको सत्यापन करेंगे कि वास्तों में बच्चे की लड़ाई चीक हुई कि नहीं हुई उसके बाद परिडामों की को देंगे इस तरीके से क्रеात्म गरुसंदान बनाया जाता है तो आप से जब पूछे गा क्रयात्मय ल्हण करना पड़ेगा इसको एक्स्पैनः करना पड़ेगा अब आई कृत्मय अरुम संद्धान की लाव कहां यहां जाने स्पहले हम azt Mich Bill रदा श्कार सखिए और यूधर समयogenा स्वाण कराएक करते हैं हम ने योजना बनाया है पहला हमने समस्या का चुनाओं किया है यूजना का सिर्षक होगा आप चाहें तो यहां पर लिख सकते हैं समस्या का चुनाओं इक चीदफ बिद्दे रहे हैं यह उम्मिद है कि आपको साफ दिखाई दे रहा हो नहीं आपको चातर तुवारा गिरियह अकारे सब्सक्राइए दोस्त wash कि और अनुसांदंधां करता कौन है उनकी योगेता क्या है और योजणा की प्रिस्ट भूमी क्या है दोस्तो प्रिस्ट भूमी यही से समस्या का चुना होगा तो यहां तक इसकी रू 의 ंबर can adventures तो इस तरीके से आपने पहले रूप रेखा बना लेने अब उसके बाद योजना के अंत्रकत प्रस्तावित अनुसंधान का उतेश है कि जब आप योजना करेंगे तो उसका फायदा क्या है छात्रों में गिरियेकार पूर्ण करने की प्रकृति उत्पन करना छात्रों में ग गिरियेकार पूरा करने से छात्रों में व्रक्तिकत तोर पर पांठ को समझने सीखने में सहायता होता है इसमें बच्चों के विकास तता परिक्षा फल भी परभाव पड़ता है तो इस तरीके से आपको रिपोर्ट तयार करना है आप जो लोग टेलिग्राम या नहीं चु मतलब कहां से आपको यह समस्य अपराथ कोई तो आपने देखा कि विद्याले में कक्षा 10 के जो छात्रे समाचित विज्ञान के विषय में वह अपना ग्रियेकारे दोस्तों नहीं करके लाते हैं यह उनकी मुख्य समझते हैं अब इस समस्यों के लिए आपको कैसे पता चल पढ़ने पर यह पता चला कि बच्चे नहीं करके आ रहा है दूसरा दोस्तों विषय में मन नहीं लग रहा है उनका तक्षा में ध्यान केंड्रित नहीं होना विश्य समागरी पुछने पर और मांगने पर उत्तर पुस्तिका नव देना बैग में जाच करने पह तो यह वो कारें नहीं करके आ रहे तो आपने कारण पता चला कि समस्या के कारण विश्लेसर करने पता चला कि केवल कुछ छात्र नहीं बलकि कक्षा के अधिकांस छात्र समाजिक विध्यान में प्रक्रण में समझ नहीं पा रहे हैं पुस्तक का खो जाना भी एक बड़ा बहाना है एकार के महत्तों को कम जानकर इसे कम्विट्टा से नहीं लेते... अब आपको क्या करना है? अब आपको परिकलपना का निर्मान करना है. अब उपकलपना में.. आप लिए सोचा कि यदी हम छात्रों को दिए गए कि यह गरिए कार को मातरा को कं कर दें तो तथा बाद में धीरे-धीरे बढ़ाएं छात्र lamps पूरा आपने एक उपकलपना सोचा कि यह यह खिया में नrade कर देंगे, यह घ्राइ, जिनार्स राइगे ते वह ग्लीः कारषे के पती अधिक सचेत रहेंगे, अधिक सीरियस रहेंगे। अब इस ओपकलबना को लागो करनी हैं। अब क्छित साधर हैं। तो आपने क्या किया ग्रीह कारे की मात्रा को कम करना सुरू कर दिया लिखन विदी में लिखने में जो ग्रीह कारे को कम कर दिया 15 दिनों तक आपने कारे कि अपने वाल में देना कि अप घर से यह बनाके लाना इसमें बच्चे जादा रूची लेते हैं हैं तीसरा आपने समस्त गरिये कारे को पूर सत्र में वित्रित कर दिया आपने पूरा एक विवरण बना लिया इतना हमारा ग्रेकार है पूरे सत्र में थोड़ा-थोड़ा करके कैसे हमें देना है छात्रों को अपने अन्भोग से लिखने को कहना लेखनविधी सब्ता में एक बार और यह सारी चीज़ें आप इसको ऐसी दिख लिख लिए पतला आपको समझाने के मतलब यह है कि किस तरी प्रियोगी काम बढ़ा दिया और ग्रिकार को संपूरसत्र में बितित्र कर दिया छात्रों को खुझ से लिखने के लिए कहा इस तरीके से बच्चे का हमवर्क न करने की आदत जो हो हो जाए दूसरा जो आपने परिकार बना करी थी उसको भी आपने लागु कर दिया क्या पढ़ाने में रुची बनाना था ना जो पढ़ाने में तो आपने ग्लोब दिखाया मानचितर दिखाया जो भी सामाइक साहगरी है उसको आपने दिखाया तमेह सारडिक में छात्रों की अन्य सात्यों को सामिल करना व्याख्यान विधि एक माह तक, ग्लोब यह ओं मांचित्रका परयोग छात्रों को प्रेरित करना थुद्धा मोटिवेशन करना व्याखनवी इस तरीके सरह आपने छात्र की पढ़ाई जो थी उसको रूची पून बलाया किसरा आपने उपकलपना जो किया था उसको भी लागू कर दिया इसक्षिका द्वारा गिरेकार की नीमित जांच की गई उसका जी नीमित जांच किया गया दो माहत तक किसी विशेज साधन किया वसकता नहीं हुई सब्ता में एक दिन छातरों की उपलबदी परिखन किया गया कि बच्चा कितना सीखा है और माता पिता को ध्यान देने के लिए कहा गया तो इस तरीके से आपने देखा कि बच्चों के अंतर जो प्रविर्टी थी वो हुमर ना करके आने की वो सही हो गई और इस तरीके से करेंगे तो बच्चे ज्यादा एक्टिव होंगे लास्समें आपको मुल्यांकन कर लेना है मुल्यांकन में क्या कि आपने योजना के किरियानमन को परिदावन सरुख निम्न-निसकर्स निकाले गए पहला क्या विश्य में रूचि नहोंने का प्रमुकारण था ठीक है बच साहय की गई साहयता की गई इस तरीके से अंतता और दोस्तों मुल्यांकन के बाद अंतता आप क्या किये करेंगे जो अनुसंधान करता है वो विसेश टिपड़ी करते हैं उस विसेश टिपड़ी का मतलब इस अनुसंधान क्रियात्मक के अनुसंधान करता ने अनुभू किया मतलब अगर हम अपनी सिक्षड में कुछ सुधार लाते हैं तो बच्चे फिर से ग्रियकार करना सुरू कर देंगे इस तरिके से हमारा यह रिपोर्ट तैयार हुआ अब आईए दोस्तों देखते हैं कि क्रियात्मकर संधान के लाव क्या है मतलब इसके फायदे क्या है क्रिया इस तरिक दॉर्णिक खोड़नान करते हैं इसके द्वारा विद्धयाले से संब्दित व्यक्रिवारी निकाल सकते हैं यह विद्धयाले के आधनिक समयन व्यकूल बनाने का परियास करता है इसके दोरह प्राप निसकर्स वहवारिक रूप से काफी सफल होते हैं यह हो गया दोस्तों इसके लाव अब एक लास्ट पॉइंट बचा है इंपोर्टेंट है इसको देख लेते हैं वह क्रियात्मक अनुसंदान के प्रकार टाइप सॉप एक्सें रिसर्च जिसमें पहला क् क्रियात्मक अनुसंदान सहभागी क्रियात्मक अनुसंदान अनुभूती क्रियात्मक अनुसंदान और पर्योगात्मक क्रियात्मक अनुसंदान यहां पर आईए निदनात्मक का मतलब क्या होता है जब किसी सोध समस्या का उदेश समस्या के कारणों को जानना उसे दूर क करना प्रयास करना होता है तब उसे निदनात्मक क्रियात्मकर संधान कहते हैं यदि कोई विद्याती परिच्छा में नकल करता हुआ पकड़ा जाए तो उस बालक की समस्या को जाना ता उसे तूर करने का प्रयास करना यह क्या कहला था निदनात्मक कहला था अपने कारण को दो जाना फिर उस से दूर किया सभागी करियात्ता मकरणन संधान का मतलब किसी सोध समस्या का संबनेत सभागी है जो विद्याती बबनान और जहाएं कि और श्धक दोनों मिंध्यूसक्त को हल रहे यहां कि अपने कारण जाना था बच्चा क्या कर रहा था होमर्ग नहीं कर रहा था आपने उसको हल किया था तो वह आ गया निद्रात्म किया अंतरगर अब आई अनुभूती मतलब कोगनेटिव एक्षिं रिसर्च जब किसी समस्या को महसूस करने वाला स्वयम ही समस्या को हल करने का प्यास करता है तो उसे अनुभूती मूलक अनुसंदान कहते हैं जैसे आध्यापक द्वारा आपने सिक्षन वीडियो में सुदार करना टीचर को यह लगा कि मेरी टीचिंग मेथड सही नहीं है तो वह खुद में जब कर रहा है वह खुद को जब कर रहा है तो यह अनुभूती मतलब खुद से दोस्तों कोगनेटिव एक्सन रिसर्च हो जाएगा लाश्च दोस्तों पर्योगात्मक क्रियात्मक या परियोगी का नुसंदान जब किसी अनुसंदान को करने के पस्चाथ उससे प्राप परिडाम का प्रवाव दूसरों पर देखा जाता है तो उसे परियोगात्मक क्रियात्मक करनुसंदान कहा जाता है इस तरीके से परियोगात्मक और निदरात्मक दोनों काफी सीमिलर है तो इसमें कोई Tension लेने की जो जोती है बस थोड़ा थोड़ा पॉइंट आपको लिएक और पॉइंट जो आप से सवाल में पूछा गया ह वो ये है दोस्तो क्रियात्मक अनुसंदान और मौलिक अनुसंदान का मतलब बता दीजिए शौट में तो क्रियात्मक अनुसंदान में अनुसंदान करता अध्यापक या निर्चक होता है और मौलिक अनुसंदान में अनुसंदान करता विद्यारती होता है तो यह हो गया दोस्तों complete आपके क्रियात्मकर्ण संधान के बारे में इसी से दोस्तों समंदित आपसे सवाल पूछे जाते हैं इसे समंदित आपको सवाल लिखना होता है इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे देखिए आप कोशिशिश करेगा अपने सब्दों में बना के लिखने के लिए क्रियात्मकर्ण संधान क्या होता है किसी भी विद्याले से जुड़ी समस्या का विज्ञानिक अध्यान फिर उसके बाद इसके कुछ सोपान होते हैं फिर उसके बाद आप क्रियात्मकर्ण संधान के लाब और प्रकाहर और आपसे अगर सवाल में पूछता है कि क्रियात्मकर्ण संधान के लाब और प्रकाहर और आपसे अगर सवाल में पूछता है कि क्रियात्मकर्ण संधान के लिपोर्ट कैसे त्यार करना है तो यह जो र झाल